मानल सब्वेता के पहले लाष्टर भारत के पास दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंतर है दुनिया का सबसे बड़ा लिखित समविदान है और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी आबादी है दुनिया की सबसे पुरानी सब्वेताओं में सबसे उन्नत सब्वेता भारत ही है भारत में लगने वाले कुम्ब के मेले में 10 करोड से भी अधिक लोग सामिल हुए थे जो एक जगे एकत्रित हुई आज तकी सबसे अधिक भीड है यह भी इतनी ज़्यादा थी कि अंतरिक से भी दिखाए दे रही थी दुनिया की चोथी सबसे ताकतवर सेना भारत की ही है चाइना और यूएस के बाद भारत के पास विश्व की सबसे बड़ी एक्टिव मिलिटरी है जिसके जवानों की संक्या 13,25,000 से भी जादा है हाला कि भारत हत्यारों का सबसे बड़ा आयातक देश है फिर भी भारत में अपने पिछले 10,000 साल की इतिहास में आज तक किसी भी देश पर आगे से हमला नहीं किया है सायद इसी लिए भारत को सांति प्रिय देश भी कहा जाता है भारतिय रेल एस्या का सबसे बड़ा रेल नेट वर्ट है इंडियन रेल वेड दुनियों में सबसे ज़्यादा कर्मचारियों को नौकरी देने वाली सर्फता है जिसमें 16 लाग से भी ज़्यादा कर्मचारी कार्यरत है वहीं अगर देखा जाये तो आइसलेंड, थाइलेंड और वेडिकन सीटी जैसे कई देशों की दो जनसंख्या भी टोटल 16 लाग से अधिक नहीं होती हाला कि भारत को इस्लामिक कंट्री नहीं है लेकिन फिर भी दुनिया के किसी भी मुस्लिम देश की तुल नामे भारत में सबसे अधिक मस्चीद है जिनकी संख्या करीबन 3 लाग है सिदिकान जिचकार भारत के सबसे अधिक पढ़े लिखे वेक्दी थे इनके पास IS, IPS, वकील, डॉक्टर समित करीबन 20 डिग्री थी सिर्फ 25 साल की उमर में ये MLA भी बने लेकिन 2004 में इनका देहान तो गया भारत अकेला इसा देश है जहां हर किसी चीज़ पर उसका MRP लिखा होता है दाग व्यास्ता पढ़नाली में भारत का इस्थान विस्मेर नमबर वन पर आता है भारत में कुल डाग करों की संक्या एक लाख फश्पन हजार पंद्र है देश के ऐसे डाग धरों में स्रीनगर के डल जिलकट डाग खाना भी सामिल है यह तेरता हुआ डाग कर रहे और इसकी सुरुआत साल 2011 में हुई थी दुनिया में सबसे अधिक साकारी लोग भी इंडिया में ही पाय जाते है प्रती आदमी के हिसाब से सबसे कम मेट की खपत भी भारत में ही होती है इसी कारण पिज़ा हाट को भी भारत में आकर अपना पहला साकाहरी रेस्टोरेंट खोलना पड़ा था और तोर केप सी तक को भी भारत के लिए साकाहरी भोचन को अपने मेन्यू में सामिल करना पड़ा था भारतियों के सोने प्रेम से तो आप भली बाती परीचित ही है सोना खरीदने के मौमले में भारत दुनिया में सबसे आगे है तो यह सोने को भारतिय संस्कृति का सबसे एहम सम माना जाता है केवल भारतिय महिलाओं के पास ही दुनिया का 11% सोना है जो कि अमेरिका, स्विजर्लेंड और जर्मनी जैसे देशों के कुल सोने से भी जादा है रिस्व का सबसे बड़ा रोट नेटवर्क भी भारत के ही पास है जो कि 1.9 मिलियन मिल के हिस्से को आपस में चोड़ता है दुनिया में सबसे बड़ा अप्चंतर भारत में है भारत में सबसे ज़वा मद दाता है और चुनाव में होने वाले खर्चों के मामले में भी भारत ही सबसे आगे है भारत के गुजरात के गिरके जंगलों के बीच हर बार हर चुनाव में एक अकेले वेक्ति में भारत दास दर्संदास के लिए पोलिंग भूत बूलागाय जाता है क्योंकि चुनावी नियमों के अनुसार कोई भी वेक्ति वोड डालने के लिए दो किलोमेटर से दूर नहीं जा सकता बज़ट की कमी के बाउजो भारत अंतलिक्स कारेगरोम में दुनिया के 45 देशों में सामिल है भारत दुनिया का पहला ऐसा देश है जिसने अपने पहले ही प्रियास में मंगल गरहपर अपना यान सक्सिश्पुली भेज दिया था साथ ही चंदर्मा पर पानी की खोज करने वाला पहला देश भी भारत ही था अंतिरिक्ष में जाने वाले पर्थम भारती वेक्यानिक राके सर्मा से जब ततकालिन पढ़ान मंतरी इंद्रा गांधी ने पूछा कि अंतिरिक्ष से अपना भारत देश कैसा दिखता है तो उनका जवब था कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्ता हमारा सतरंज का खेल जिसे चैस भी कहा जाता है इसका आविसकार भी भारत में ही हुआ था उस समय इसे चतुरंग संसकर्ट के नाम से जाना जाता था जिसका आर्थ होता था एक सेना के चार से दस्या साप और सीडी जैसे अनोखित खेल का आविसकार भी भारत में ही हुआ था इस खेल के पीछे भलाई और दुराचार के सिक्षा भी चुपी हुई है अब जब बात खेलों की ही चल रही है तो हम कबटी को भी कैसे भूश सकत है अब तक हुए कबटी के सभी 6 वैड कप भारत नहीं जीते हैं यह वाकई में हमारे लिए बहुत गरूप की बात है दोस्तों भारत के समविधान का सबसे अच्छा कानूर मुझे यह लगता है जो शायद आपको ना पता हो कि भारत में किसी भी बच्चे के लिए illegal है कि व अपने फ्रेंड्स के साथ से जरूर करें और अब तक हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब चरूर कर ले धन्यवाद दोस्तों हमारे यह वीडियो देखने के लिए आपका दिन सुख रहें